मिथुन राशि वालों के लिए किस राशि के लोग होते हैं Perfect match? ज्योतिष की मदद से हम रिश्तों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातों का पता लगा सकते हैं। यदि आप मिथुन राशि के हैं तो यह पता लगाना कि आप अन्य राशियों के साथ कितनी अच्छी तरह मेल खाते हैं, आपको प्यार के बारे में उपयोगी सलाह दे सकता है। चाहे आप एक कंपैटिबल पार्टनर की तलाश कर रहे हों या अपनी करंट रिलेशनशिप को बेहतर बनाना चाहते हों, ज्योतिष आपको काफी अच्छा मार्गदर्शन दे सकता है। हम मिथुन राशि की लव कंपैटिबिलिटी पर सरल और आसान तरीके से चर्चा करेंगे ताकि आप इसे आसानी से समझ सके और अपनी लव लाइफ में पूरे कॉन्फिडेंस के साथ डिसीजन ले सकें। क्या है मिथुन राशि वालों की विशेषता? मिथुन राशि के लोग अक्सर वर्सेटाइल होने के साथ-साथ अच्छे सोशल स्किल्स और ड्यूल पर्सनैलिटी वाले होते हैं। मिथुन राशि लोगों की खास बात होती है कि वो किसी भी तरह की परिस्थिति में खुद को ढाल लेते हैं और उस परिस्थिति के अनुकूल हो जाते हैं। यही कारण है यह ट्रेंडी और अच्छे पार्टनर बन सकते हैं। हर चीज को जानने की जिज्ञासा उन्हें ट्रेंडिंग टॉपिक्स का पता लगाने और लेटेस्ट खबरों के साथ अपडेट रहने के लिए प्रेरित करती है। अपनी अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स के साथ यह लोग आसानी से ट्रेंडी टॉपिक पर होने वाली बातचीत में भी शामिल हो सकते हैं और खुद को बेहतर ढंग से एक्सप्रेस कर सकते हैं। इनका सोशल नेचर इन्हें आज की तेजतर्रार दुनिया में लोकप्रिय बनाता है, जहां नेटवर्किंग और कनेक्शन बनाना बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इनकी ड्यूल पर्सनैलिटी अक्सर उन्हें खास बनाती है, क्योंकि ये आसानी से अलग-अलग पर्सनैलिटी के बीच स्विच कर सकते हैं और बदलते ट्रेंड्स के अनुकूल हो सकते हैं। मिथुन राशि वालों का क्यूरियस और एडवेंचर नेचर इन्हें नए अनुभवों की तलाश करने और नए ट्रेंड्स में आगे रहने की उनकी इच्छा को बढ़ावा देता है। इनकी समझदार और इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी इनके ट्रेंडी नॉलेज के साथ मिलकर इन्हें दूसरों के लिए काफ़ी आकर्षक बना देती है। चाहे फिर बात लेटेस्ट फैशन, टेक्नोलॉजी या कल्चर से जुड़ी ही क्यों न हो, मिथुन राशि वालों को अक्सर मॉडर्न दुनिया में ट्रेंडी ट्रेंडसेटर के रूप में देखा जाता है। आइए जानते हैं कि मिथुन राशि के लिए कंपैटिबल राशियाँ कौन सी हैं। जब प्यार में कंपैटिबिलिटी की बात आती है तो मिथुन राशि वाले लोग एक ऐसे पार्टनर की तलाश करते हैं जो अपने तेजतर्रार दिमाग के साथ रह सके, हर प्रकार की बातचीत में शामिल हो सके और समय के साथ बदलते इंटरेस्ट के अनुकूल हो सके।
वैसे तो मिथुन राशि वाले लोग विभिन्न राशियों के साथ एक सही मैच बना सकते हैं, लेकिन फिर भी कुछ राशियाँ ऐसी हैं जो मिथुन राशि के लोगों के लिए सबसे ज्यादा कंपैटिबल होती है और उनके व्यक्तित्व के पूरक होते हैं। मिथुन और मेष लव कंपैटिबिलिटी। मिथुन और मेष राशि में एक मजबूत लव कंपैटिबिलिटी होती है। यह दोनों राशियाँ लगभग एक जैसी क्वालिटीज शेयर करते हैं, जो उनके रिश्ते को मज़ेदार और दिलचस्प बनाते हैं। इन दोनों राशियों के लोग एनर्जी से भरे, एडवेंचर करने वाले होते हैं, जो मज़े करना बहुत पसंद करते हैं। यह दोनों ही लाइफ को पूरे जोश और खुशी से जीना पसंद करते हैं। इसके साथ ही नई चीज़ों को जानने में भी पूरी रुचि लेते हैं। मिथुन राशि के लोग अपनी बुद्धि और जिज्ञासा के लिए जाने जाते हैं, जबकि मेष राशि वाले लोग इमोशन, बोल्ड और प्रेरित होते हैं। यह कॉम्बिनेशन उनके बीच एक चिंगारी पैदा करता है, जो उनके रिश्ते को जीवित रखता है। ये अच्छी बातचीत में शामिल होने का आनंद लेते हैं और एक नेचुरल रिलेशन रखते हैं। हालाँकि ये अपने स्वतंत्र स्वभाव और अहंकार से जुड़े संघर्ष के कारण चुनौतियों का सामना भी कर सकते हैं। मेष राशि के लोग मुखर और आवेगपूर्ण हो सकते हैं, जबकि मिथुन राशि वालों को कई बार डिसीजन लेने में परेशानी हो सकती है। इनके लिए खुले तौर पर बातचीत करना और अपनी पर्सनल ज़रूरतों और इच्छाओं के बीच बैलेंस बनाना महत्वपूर्ण है। यदि ये इन चुनौतियों को दूर कर सकते हैं तो मिथुन और मेष राशि के लोग एक रोमांचकारी और अच्छा मैच हो सकते हैं। मिथुन और तुला लव कंपैटिबिलिटी। मिथुन और तुला राशि वालों में लव कंपैटिबिलिटी बहुत ज़बरदस्त होती है। इन दोनों राशियों के लोग कई कॉमन क्वालिटीज शेयर करते हैं, जो उनके रिश्ते को बेहतर बनाते हैं। दोनों ही राशि वाले लोग बातचीत करना और दिलचस्प बातचीत में शामिल होना पसंद करते हैं। ये नए लोगों से मिलने और उनसे बातचीत करने का पूरा आनंद लेते हैं, जिसका अर्थ है कि ये एक साथ बहुत मजा कर सकते हैं। इनका आकर्षण और करिश्मा दूसरों को इनकी ओर अट्रैक्ट करता है और इन्हें एक पॉपुलर कपल बनाता है। मिथुन और तुला राशि वालों में रोमांच और नए अनुभवों की प्यास भी होती है, जो यह सुनिश्चित करता है कि उनका रिश्ता कभी बोरिंग न हो। हालाँकि कभी-कभी मिथुन राशि वालों को निर्णय लेने में काफी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है और तुला राशि के लोग लाइफ की हर चीज में स्टेबिलिटी चाहते हैं।
इससे इनके बीच मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। हालाँकि अगर ये एक दूसरे को समझने की कोशिश करते हैं और कोई बीच का रास्ता निकालते हैं तो इनका रिश्ता बहुत शानदार हो सकता है। मिथुन और सिंह लव कंपैटिबिलिटी। मिथुन और सिंह राशि में अच्छी लव कंपैटिबिलिटी होती है। मिथुन और सिंह दोनों राशियों के लोग चंचल और साहसी स्वभाव के होते हैं, जिसका अर्थ है कि ये एक साथ बहुत मजा कर सकते हैं। ये सोशल होने और एडवेंचर से जुड़ी एक्टिविटी में शामिल होने का आनंद लेते हैं। हालाँकि सिंह राशि वाले लोगों की लगातार ध्यान देने की आवश्यकता और मिथुन की अप्रत्याशित होने की प्रवृत्ति के कारण इनको अपने रिश्ते में कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। उनके लिए खुलकर बातचीत करना और एक बैलेंस बनाना महत्वपूर्ण है जो उनकी दोनों आवश्यकताओं को संतुष्ट करता है। कुल मिलाकर यदि ये एक दूसरे की तारीफ और सपोर्ट करते हैं तो मिथुन और सिंह के पास एक इमोशन और स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप हो सकता है। मिथुन और कुंभ कंपैटिबिलिटी। मिथुन और कुंभ राशि में एक महान प्रेम संगतता है। मिथुन और कुंभ दोनों राशि वाले लोग वास्तव में नई चीजें सीखना और गहराई से सोचना पसंद करते हैं। ये सार्थक बातचीत करने और एक साथ नए विचारों की खोज करने का आनंद लेते हैं। मिथुन आसानी से नई चीजों के लिए खुद को बदल सकते हैं और अनुकूल हो सकते हैं, जबकि कुंभ राशि वाले लोग बहुत क्रिएटिव होते हैं और चीजों को अपने तरीके से करना पसंद करते हैं। ऐसे में इनका कॉम्बिनेशन स्ट्रॉन्ग मेंटल कनेक्शन बना सकता है। हालाँकि इनका नेचर ही इनके रिश्ते में कुछ चुनौतियाँ भी ला सकता है, क्योंकि अक्सर ये लोग एक दूसरे को अपनी रियल साइड और अपने इमोशंस नहीं दिखा पाते हैं। इसलिए अगर ये चाहते हैं कि आपका रिश्ता बेहतर बने तो इन्हें समान इंटरेस्ट पर फोकस करना चाहिए। ज्योतिष हमें यह समझने में बहुत मदद करता है कि प्यार में विभिन्न राशियाँ कितनी अच्छी तरह मैच कर सकती हैं। मिथुन राशि के लोगों के लिए एक ऐसा पार्टनर ढूंढना महत्वपूर्ण है जो उनके सोशल रहने वाले नेचर के साथ मेल खा सके। मिथुन राशि के लोग ऊर्जावान मेष या भावुक सिंह राशि वाले व्यक्ति के साथ काफी अच्छा रिलेशन बना सकते हैं।